नया आधार कार्ट बना हो या पहले सहीं आपके पास आधार है लेकिन उसमें आपने किसी भी तरह का सुधार करवाए होंगे या अपडेट करवाए होंगे तो आपको आधार सेवा कैंदर पर इस तरह का रिसेविंग जरूर मिला होगा तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि इस रिसेविंग के माध्यम से कैसे आप अस्टेटस चेक कर सकते हैं कुछ यूनिक तरीका मैं आपको बताऊँगा इसलिए वीडियो को एसकेप मत किजिएगा सबसे पहले आपको अपने स्मार्ट फोन में गूगल क्रोम ओपेन कर लेना है उसके बाद यहां पर आपको सर्च करना है मायाधार.uidai.gov.in ये लिंक आप अच्छे से देख लिजी आपको बिलकुल यही सर्च करना है उसके बाद आपको सर्च वाले बटन पर क्लिक करना ह इस बेव साइट का कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा तो यहां पर आपको थोरा सा स्क्रॉल अप करना है और चेक इन्रॉल्मेंट एंड अप डेट अस्टेटस वाले औप्सन पर क्लिक करना है यहां पर अब आपको इन्रॉल्मेंट नमबर देना है जो की 14 डिजिट का होता है ये enrollment number आपको receipt पे मिल जाएगा तो यहाँ पर देखिए जो enrollment number लिखा हुआ है 14 डिजिट का वही enrollment number यहाँ पर लिखना है तो जैसे कि यहाँ पर है 2906 तो यहाँ पर मैंने लिख दिया उसके बाद 48227 तो यहाँ पर लिख देना है 48227 फिर यहाँ यहाँ पर है 00207 तो यहाँ पर भी मैंने लिख दिया 00207 तो वह जो 14 डिजिट का enrollment नमबर था वह मैंने यहाँ पर लिख दिया अब यहाँ पर देखे लिखा हुआ है Mention date and time as per the acknowledgement sleep जो की optional है यहाँ receiving पर date और time लिखा हुआ है लेकिन यह date और time जो है मैं यहाँ पर नहीं लिखूँगा क्योंकि यह optional है इसलिए मैं इसको छोड़ देता हूँ तो यही मैंने बोला था कि कुछ unique बताऊँगा तो यहाँ पर आप बिना date और time दिये भी सिर्फ enrollment नमबर दे करके आप status चेक कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर जैसा इस box में capture लिखा हुआ है बिलकुल उसी तरह से यहाँ पर आपको लिखना है small में है तो small में, capital में है तो capital में और अगर number है तो वो number आपको बिलकुल वैसे ही लिखना है अगर capture आपको समझ में नहीं आता है तो यहाँ पर refresh का एक button है इस पर click करके आप capture को change भी कर सकते हैं उसके बाद आपको submit पर click करना है यहाँ पर देखिए मुझे एक error देखने को मिल रहा है, server के वज़े से यहाँ पर status check नहीं हो रहा है तो अगर आपको भी red color में कुछ इस तरह का error देखने को मिलता है तो आपको निश्चिंत रहना है यह server के वज़े से कभी कभी ऐसा होता है, इसलिए आप इस time पर check नहीं कर पाएंगे बट जितना बाद भी आप check करते हैं, अगर आपको इसी तरह का error देखने को मिलता है तो इसका मतलब यह भी होता है कि आपके enrollment में ही किसी तरह का problem है इसलिए यहाँ पर इस तरह का error आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर मैं अब दूसरा enrollment नमबर दे करके उसका status चेक करके आपको दिखाता हूँ तो वापस से वही process को repeat करना है, scroll up करना है और यहाँ पर check enrollment and update status पर click करना है अब यहाँ पर जो मैं enrollment नमबर दे रहा हूँ, यह दूसरे slip का है तो वो enrollment नमबर मैंने यहाँ पर लिख दिया है अब date और time मैं छोड़ रहा हूँ और direct जो box में capture है, वो capture मैंने fill up कर दिया है आप एक बार अच्छे से देख लिजिए, बिल्कुल आपके सामने में मैं कर रहा हूँ, उसके बाद अब यहाँ पर जो submit वाला button है, इस पर मैं click करूँगा तो देख लिजिए, यहाँ पर status so कर गया, यहाँ पर बता रहा है, your आधार has been generated यानि कि जो भी update किया गया था इस आधार में, वो successful complete हो गया है, यहाँ पर मैंने सिर्फ और सिर्फ enrollment number दिया है, date और time मैंने नहीं दिया है तो देखा आपने कितना आसान परकिरिया है, इस आसान से process से आप खुद घर बैठे mobile से चेक कर सकते हैं, कि आपने आधार कार्ड में जो भी correction करवाया है, या नया आधार कार्ड बनवाया है, तो बहुत ही आसानी से आप उसका status चेक कर सकते हैं अगर enrollment complete नहीं हुआ रहेगा, तो यहाँ पर आपको process में दिखाएगा, और अगर किसी कारण से reject हो जाता है, तो यहाँ पर आपको reject वाला message देखने को मिलेगा red color में तो आज के इस वीडियो में इतना ही, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक किजिए, चैनल को सब्सक्राइब किजिए और इस वीडियो को ज्यादा सज्यादा सेर किजिए